दोस्तों नमस्कार, आज हम आपको बताएंगे संस्कृत शिक्षा विभाग में थर्ड ग्रेड शिक्षकों की वैकेंसी जो निकली है उसके बारे में अधिक जानकारी दें आपको। उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। <clears throat> तो इस भर्ती की जानकारी शुरू करते हैं। अध्यापक लेवल प्रथम के लिए वैकेंसी है कक्षा एक से पाँच के लिए, संस्कृत के और सामान्य ग्रेड थर्ड सीधी भर्ती 2017। ये नोटिफिकेशन है जो उनतीस आठ दो हज़ार सत्रह को जारी हुआ है। आवेदन की अंतिम तिथि तेरह दस दो हज़ार सत्रह, अंतिम तिथि तेरह दस दो हज़ार सत्रह है। इसमें अनुसूचित क्षेत्र टीएसपी और गैर अनुसूचित क्षेत्र नॉन टीएसपी के लिए अध्यापक लेवल प्रथम कक्षा एक से पाँच संस्कृत ओब्लिक सामान्य ग्रेड थर्ड सीधी भर्ती के पदों पर ये विस्तृत विज्ञापन है जो हम आपको बता रहे हैं। तो मूल पॉइंट में चलते हैं। सबसे पहले नंबर एक में महत्वपूर्ण इसमें जो दिया वो ही बताएंगे आपको कि राजस्थान द्वारा, राजस्थान शिक्षा विभाग द्वारा संस्कृत सामान्य लेवल प्रथम के अठारह सौ उनतीस पदों पर सीधी भर्ती होने, यानी कि ये वैकेंसी है जो अठारह सौ उनतीस पदों के लिए है। ये टीएसपी और नॉन टीएसपी दोनों पद इसमें शामिल हैं। रिक्तियों की विस्तृत जानकारी इसमें दी गई है वेबसाइट में, लास्ट में इसमें इसी नोटिफिकेशन दी गई है। और जो rajsanskrit.nic.in website है इस पर ये नोटिफिकेशन और सारी जानकारी आपको यहाँ से भी उपलब्ध हो जाएगी। तो आप संपूर्ण जानकारी का अवलोकन इस वेबसाइट पर विजिट करके भी प्राप्त कर सकते हैं। सामान्य सूचना तो ये है कि इसके एक से पाँच तक की संस्कृत सामान्य विद्यालय अध्यापक की भर्ती के लिए वरीयता सूची में शामिल होने के लिए अभ्यर्थी राजस्थान अभ्यास, यानी कि इसमें शामिल होने के बाद शामिल होने के लिए आरटेट और REET में न्यूनतम साठ प्रतिशत उत्तीर्णता अर्जित करना अनिवार्य होगा, यानी कि साठ परसेंट अंक लेना जरूरी है। परंतु लिखा है इसमें राज्य सरकार की अधिसूचना ने जारी किया था, कोई राज्य सरकार की अधिसूचना है उसके अनुसार छत्तीस प्रतिशत उत्तीर्णांक अनिवार्य होंगे शेड्यूल एरिया के लिए, मिनिमम पास मार्क अनिवार्य। परंतु अधिसूचना जारी होने से पूर्व आयोजित हुई आरटेट दो हज़ार ग्यारह के संबंध में इन्होंने ये छूट दे नहीं होगी। दो हज़ार ग्यारह के संबंध में ये छूट दे नहीं होगी। राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा REET दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार ग्यारह, बारह तीन वर्षों की परीक्षाओं के अधिकतम प्राप्तांकों के आधार पर राज्य स्तरीय मेरिट बनाई जाएगी। ये अच्छी बात है कि इसकी जो मेरिट है वो राज्य सत्र की बनाई जाएगी और REET के अधिकतम अंकों के अनुसार भी इसकी मेरिट बनी जाए बनाई जाएगी, यानी कि मात्र REET के अंकों के अनुसार ये वैकेंसी हो रही है। दो हज़ार ग्यारह, बारह और पंद्रह में जो REET हुई थी उसी के अनुसार ये पद भरे जाएंगे। विशेष नोट है, एप्लीकेशन फॉर्म भरने संबंधी इसमें जानकारी दी हुई है, ये आप अवलोकन कर लेना अच्छी तरह से। विज्ञापन पदों में कमी बढ़ोतरी की जा सकती है। और राज आवेदन प्रक्रिया देखो, ये महत्वपूर्ण पॉइंट है। आवेदन प्रक्रिया प्रथम लेवल सामान्य विद्यालय विद्यालय अध्यापक पद के लिए सीधी भर्ती हेतु आवेदन ऑनलाइन विभाग की website W W rajshiksha dot N I C dot in पर उपलब्ध हैं। क्लिक कर S S O I D और पासवर्ड से लॉगिन करेंगे तो अभ्यर्थी पहले से पंजीकृत नहीं है, ऐसे आवेदकों को पहले not a registration user link पर क्लिक कर S S O Rajasthan dot G O V पर अपना पंजीकरण करना होगा। S S O I D से लॉगिन कर रिक्वायरमेंट पोर्ट लिंक से आवेदन पत्र भर सकते हैं। यानी कि सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आपको S S O I D बनानी होगी। अगर आपने पहले कोई अधीनस्थ बोर्ड का, पटवारी का, ग्राम सेवक का फॉर्म भरा है तो आपकी आईडी पहले से बनी हुई है, आपको आईडी दोबारा बनाने की जरूरत नहीं है। आप इस साइट पर जाके कर सकते हैं। अगर नहीं बनाई हुई है तो आपको हम बताएंगे ये आईडी कैसे क्रिएट करनी है। इसके लिए हम जल्दी नया वीडियो डालेंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। तो इसके द्वारा आप खुद भी बना खुद भी फॉर्म भर सकते हैं और ई मित्र के द्वारा भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ई मित्र वालों को भी आपकी S S O I D create करनी पड़ेगी। आरक्षण के बारे में जो भी है और वेतनमान है इसका दो साल तक आपको तेरह हज़ार दो सौ रुपये दे होंगे। इसके अतिरिक्त कोई भत्ता कुछ भी दे, दे नहीं होगा। और जो भी है दो साल के बाद में वेतन श्रृंखला ये उपरांत पदों का वेतन श्रृंखला नियमित वेतनमान तिरानवे सौ चौंतीस आठ सौ पे ग्रेड छत्तीस सौ दिया होगा, यानी कि छत्तीस सौ पे ग्रेड के अनुसार आपको बाद में अध्यापक लेवल प्रथम संस्कृत पद की सीधी भर्ती योग्यता क्या होनी चाहिए, योग्यता देखिए इसमें क्या है। अंतर्गत राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद अधिसूचना जारी की थी कोई 2010 में और 2011 में संशोधन अधिसूचना राज्य सरकार द्वारा प्रदत्त निर्देशानुसार एवं राजस्थान संस्कृत शिक्षा राज्य निम्न सेवा विद्यालय नियम 2015 की अधिसूचना दो में उल्लेखित अध्यापक लेवल प्रथम संस्कृत सामान्य भर्ती 2017 में सम्मिलित होने के लिए ये योग्यता चाहिए। अध्यापक लेवल संस्कृत एक से पाँच के लिए क्या योग्यता चाहिए, देखिए न्यूनतम 50 परसेंट अंकों के साथ वरिष्ठ अध्यापक उपाध्याय वरिष्ठ उपाध्याय परीक्षा पास होनी चाहिए अथवा न्यूनतम पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ वरिष्ठ उपाध्याय। वेबसाइट से आप अच्छी तरह इसका अवलोकन कर लेना। न्यूनतम पचास परसेंट अंकों के साथ विशिष्ट उपाध्याय अथवा इसके समकक्ष संस्कृत माध्यम से समतुल्य, यानी कि संस्कृत माध्यम से ये होनी जरूरी है। इसके संस्कृत माध्यम से संस्कृत शास्त्री, शिक्षा शास्त्री बोलते हैं उसको, उसके लिए ये वैकेंसी है महत्व रूप महत्वपूर्ण रूप से।
इस संस्कृत माध्यम से प्रत्येक पॉइंट में संस्कृत माध्यम लिखा हुआ है और और ख में लिखा हुआ है प्रथम लेवल संस्कृत विद्यालय अध्यापक परीक्षा सूची मेरिट लिस्ट में शामिल होने के लिए साठ परसेंट अंक तो चाहिए आपको। और 2012 अधिसूचना है उसके अनुसार कुछ और भी दे रखा है। अध्यापक लेवल सामान्य न्यूनतम पचास परसेंट अंकों के साथ उच्चतम माध्यमिक अथवा समकक्ष तथा प्रारंभिक शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा यानी कि बी एस टी सी बोलते हैं अपने उसको, पचास परसेंट अंकों के साथ न्यूनतम। इसको आप अवलोकन कर लेना क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। डिप्लोमा डिग्री पाठ्यक्रम एन सी टी से मान्यता प्राप्त जो भी है वो होने चाहिए। नेक्स्ट चलते हैं, नियुक्ति हेतु निर्हनता क्या होनी चाहिए, दो से ज़्यादा संतान नहीं होनी चाहिए और जो प्रत्येक वैकेंसी में होता है लगभग उसी तरह का इसमें है। अच्छे चरित्र होना चाहिए। नियुक्ति हेतु आयु क्या होनी चाहिए, महत्वपूर्ण पॉइंट है। आवेदक एक जुलाई 2018 को यानी कि एक जुलाई 2018 को 18 वर्ष की आयु प्राप्त कर लेना प्राप्त हो चुकी हो और अधिकतम 35 वर्ष की आयु नहीं हो। पैंतीस और जो छूट है वो जो अन्य भर्तियों में होती है उसी प्रकार। नेक्स्ट सबसिकन क्या दिया है, विधवा मामले में उसे समकक्ष प्राधिकारी द्वारा पति के मृत्यु प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। आरक्षण प्रावधान स्पष्टीकरण आरक्षण प्रावधान में कुछ दे रखा है, उत्कृष्ट खिलाड़ी के लिए दे रखा है, विशेष योग्य जन के लिए अभ्यर्थियों के लिए क्या छूट है जो रहती है वह इसमें। आवेदन शुल्क कितनी है, देखिए सामान्य वर्ग के लिए सौ रुपये है और नॉन क्रिमिनल ओबीसी वर्ग के लिए है जो सत्तर रुपये है और राजस्थान एस सी एस टी के लिए साठ रुपये है। ये फीस थी इसकी। और आवेदन पत्र का प्रारूप, इसका जो आवेदन पत्र का प्रारूप है आप ये rajsanskrit.nic से डाउनलोड कर लें और उसको पूरे अच्छी तरह सावधानी से भरने के बारे में आपको बताया गया है। ऑनलाइन शुल्क जमा कराने की अंतिम तारीख है वो तेरह दस है। इंतजार किए बिना समय सीमा से आवेदन करें, यानी कि आप इंतजार नहीं करें कि तेरह तारीख को ही फार्म भरेंगे, हो सकता है उस दिन कोई सर्वर में दिक्कत हो, नेट में दिक्कत हो, तो विभाग ने आपसे अनुरोध किया है कि आप जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी फॉर्म फिल कर दें। भर्ती प्रक्रिया जो पहले दो तीन बार दे रखा है इसके बारे में साठ परसेंट होना चाहिए। राजस्थान 2015, 2011, 12 की मेरिट बनेगी।
यानी कि और कुछ एग्जाम नहीं होना है, इन्हीं नंबरों के रेट की मेरिट बनेगी। इसके अनुसार ये भर्ती हेतु योग्यता सूची बिंदु दस के अनुसार पात्र अर्जित करने वाले अभ्यर्थी को मेरिट सूची रेट आर टेट परीक्षा में अधिकतम प्राप्तांक के आधार पर दशमलव के दो अंकों तक तैयार की जाएगी। ये मेरिट सूची तैयार की जाएगी। समान वरीयता में क्या होगा, हमेशा होता है वही होगा, ज़्यादा उम्र वालों को दे दी जाएगी। अन्य आवश्यक निर्देश हैं ये कि फॉर्म कब तक भरें, कैसे भरें। शासन का ये जो किसी भी विवाहित अभ्यर्थी की नियुक्ति के लिए पात्र नहीं मान, किसी भी विवाहित अभ्यर्थी को नियुक्ति के लिए पात्र नहीं माना जाएगा यदि उसने अपने विवाह में दहेज स्वीकार किया है, दहेज लिया है, कोई शिकायत करी है आपने तो वो नहीं नहीं हुआ। और कोई परीक्षा से वंचित किए गए हो आप तो भी ये शामिल नहीं हो सकते। ये कुछ नियम थे इसके, और ये आवेदक द्वारा घोषणा करनी होगी आपको। आवेदक का शपथ पत्र इसमें दे रखे हैं दो तीन शपथ पत्र, सौ सत्यापन करना है आपको समय को। आवेदन पत्र के साथ संलग्न सूची, आवेदन पत्र के साथ संलग्न सूची सीधी भर्ती अभ्यर्थियों को अपने मूल ऑनलाइन आवेदन पत्र, घोषणा पत्र तथा शपथ पत्र अन्य संबंधित दस्तावेज की सत्यापित प्रतियां जमा करवाई जाएगी। यानी कि आप जो फॉर्म भरोगे उसकी कॉपी है जो भर्ती है तो आपकी जमा करवाई जाएगी। ये इसमें विशेष है एक, तो उसमें क्या क्या लगाना है ये दे रखा है। प्रकाश इस संबंध में सूचना समा कब जमा करवाई जाएगी इसके बारे में आपको सूचना दे दी जाएगी। इस तरह का मूल आवेदन पत्र लगाना है, घोषणा पत्र लगाना है, ये सारे घोषणा पत्र जो ऊपर दे रखे हैं इनका प्रिंट और ये डिग्री जो भी है ये साथ में लगाने ज़रूरी हैं। और कभी भी विभाग मांग सकता है इसके बारे में। बी एस टी सी मूल निवास प्रमाण पत्र की प्रमाणित प्रति, जाति प्रमाण पत्र की, शारीरिक विकलांगता संबंधी रेट 2011, 12, 15 जो भी दिखे सभी लगानी है इसमें। और हेल्पलाइन नंबर दिए गए हैं। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने संबंधी जानकारी आप इन नंबरों पर ले सकते हैं। शुल्क संबंधी जानकारी आप इन नंबरों से प्राप्त कर सकते हैं। विज्ञापन हेतु कार्यालय के दूरभाष नंबर पर अगर आपको कुछ लगे इसमें कोई डाउट तो आप यहाँ से कर सकते हैं। ये है पदों का विवरण। संस्कृत कुल पद हैं विषय संस्कृत के सात सौ अड़तालीस पद हैं और सामान्य के नौ सौ उन्नीस पद हैं। ये पदों का विवरण दिया गया है। महिला, अन्य पिछड़ा वर्ग और ये T S T S P area के लिए सामान्य बासठ और संस्कृत संस्कृत बासठ और सामान्य चौंसठ पद है। तो ये था इस भर्ती से संबंधी जानकारी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और आपको कोई क्वेश्चन हो इससे संबंधी तो कमेंट करें, हम कोशिश करेंगे आपके क्वेश्चन का जवाब देने की। धन्यवाद।